Conditional sentence English grammar का बहुत इंपॉर्टेंट Topic है। इसका क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। इस एक वीडियो में हम कंडीशनल सेंटेंस के सभी कॉन्सेप्ट समझेंगे, कुछ एग्जांपल्स देखेंगे और कुछ क्वेश्चंस करेंगे। ये वीडियो देखने के बाद कंडीशनल सेंटेंस का क्वेश्चन आप आराम से सोल्व कर सकते हैं। Conditional Sentences को किसी दूसरे Topic के साथ मर्ज करके भी पूछा जा सकता है, तो इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। सबसे पहले समझते हैं कंडीशनल सेंटेंस क्या होते हैं। कंडीशनल सेंटेंस में दो सेंटेंस होते हैं या फिर उनको हम दो क्लोज बोलते हैं। तो Conditional Sentences के अंदर दो क्लोजेज होते हैं, मतलब दो सेंटेंसेज होते हैं, दो वर्ब होती है। जैसे if you run fast you will win the race, तो एक वर्ब तो हो गई रन, दूसरी वर्ब हो गई विन। तो कंडीशनल सेंटेंस दो क्लोजेज से मिलकर बने होते हैं। तो इस तरीके के सेंटेंस में जो इफ़ वाला पार्ट होता है, इफ़ के साथ वाले सेंटेंस को if clause बोलते हैं और दूसरे सेंटेंस को मेन क्लोज बोलते हैं। If clause को सबऑर्डिनेट क्लोज भी बोला जा सकता है और मेन क्लोज को प्रिंसिपल क्लोज भी हम बोलते हैं। तो कंडीशनल सेंटेंस में कंडीशन होती है, जो कंडीशन अगर फुलफिल होती है तो दूसरा काम होता है। जैसे if you run fast you will win the race, अगर तुम तेज़ दौड़ोगे तो तुम रेस जीत जाओगे। तो रेस का जीतना तेज़ दौड़ने पर डिपेंड करता है। अब कंडीशनल सेंटेंस में किस सेंटेंस के साथ किस तरीके की वर्ब का यूज होता है और कौन से टेंस का यूज होता है, उसकी हम डिटेल में बात करेंगे और इसके कुछ क्वेश्चंस भी हम समझेंगे। अब कंडीशनल सेंटेंस में इफ़ का यूज होता है। इफ़ के साथ हम कोई कंडीशन बताते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो ऐसा होगा, लेकिन कुछ और कंजक्शन का भी यूज if की जगह पर हो सकता है। अब उसकी बात करते हैं। जैसे इफ़ के अलावा if, even if, until, unless, while, as soon as, after, before और प्रोवाइडेड, इन सब का यूज भी इफ़ की जगह पर हो सकता है, क्योंकि ये भी कंडीशन बताने के लिए यूज में लिए जा सकते हैं। जैसे इफ़ का मतलब होता है यदि, इवन if का मतलब भी यदि होता है, अनटिल और अनलेस का मतलब जब तक नहीं, अनटिल और अनलेस के अंदर नोट का सेंस छुपा होता है। तो हम आगे समझेंगे कि इनके साथ हम नोट का यूज नहीं करते हैं। वाइल का मतलब होता है के दौरान, एज सुन एज जैसे ही, आफ्टर बाद में, बिफोर पहले, और प्रोवाइडेड का मतलब होता है यदि या फिर बशर्ते। अब Conditional Sentences तीन टाइप के होते हैं। जैसे फर्स्ट टाइप के कंडीशनल सेंटेंस में if clause present tense में होता है। If clause मतलब जो इफ़ के साथ वाला सेंटेंस होता है वो प्रेजेंट टेंस में होता है। दूसरा होता है if clause in past tense, जो इफ़ के साथ वाला सेंटेंस होता है वो पास्ट टेंस के अंदर होता है। और तीसरे टाइप की अगर बात करें तो if clause के साथ वाला सेंटेंस पास्ट परफेक्ट में होता है। इनके अलावा सेंटेंस के मीनिंग के अकॉर्डिंग हम इनको चेंज भी कर सकते हैं, वो हम समझेंगे आगे। तो सबसे पहले समझते हैं फर्स्ट टाइप के कंडीशनल सेंटेंस, जिसमें if clause present tense के अंदर होता है। मतलब इफ़ के साथ वाला जो सेंटेंस होगा वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा और जो दूसरा सेंटेंस होगा वो फ्यूचर इंडेफिनिट में होगा। एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे if he comes to Jaipur he will meet you, इसका मतलब होता है अगर वह जयपुर आएगा तो वो तुमसे मिलेगा।
दोनों काम फ्यूचर के होंगे, लेकिन जो कंडीशन वाला पार्ट होगा वो प्रेजेंट इंडेफिनेट में यूज होगा। जैसे अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी में हम दोनों सेंटेंसेस को फ्यूचर में बोलते हैं, अगर ऐसा होगा तो ऐसा होगा। लेकिन English में लिखने के लिए हम इफ़ के साथ प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस का यूज करते हैं और जो दूसरा सेंटेंस होता है उसको फ्यूचर इंडेफिनेट में लिखते हैं। सेकंड सेंटेंस की बात करते हैं, you will succeed provided you work hard. Succeed का मतलब होता है सफल होना, ये एक वर्ब होती है। तो हम समझते हैं फर्स्ट सेंटेंस में इफ़ क्लोज पहले आ रहा है, लेकिन सेकंड सेंटेंस में इफ़ क्लोज बाद में आ रहा है, क्योंकि प्रोवाइडेड के साथ वाले सेंटेंस को हम इफ़ क्लोज बोलते हैं और दूसरे सेंटेंस को हम मेन क्लोज बोलते हैं। तो यहाँ से हम ये समझेंगे कि इफ़ क्लोज का यूज सेंटेंस के स्टार्टिंग में भी हो सकता है और बीच में भी हो सकता है। अब हम समझते हैं अनलेस और अनटिल का मतलब होता है जब तक नहीं। अनटिल का यूज टाइम के लिए होता है और अनलेस का यूज किसी कंडीशन के लिए होता है। तो अनलेस और अनटिल के साथ हमेशा अफर्मेटिव सेंटेंस का ही यूज होता है, क्योंकि अनलेस प्लस अफर्मेटिव का मतलब होता है इफ प्लस नेगेटिव. जैसे unless you work hard you will not pass, जब तक तुम हार्ड वर्क नहीं करोगे तुम सफल नहीं होंगे। तो यहाँ पर जब तक नहीं का सेंस आ रहा है और अनलेस के साथ हम यहाँ पर अफर्मेटिव सेंटेंस का यूज कर रहे हैं। लेकिन सेकंड सेंटेंस देखते हैं, if you do not work hard you will not pass, यदि तुम हार्ड वर्क नहीं करोगे तो तुम पास नहीं होंगे। इफ़ के साथ हम यहाँ पर नेगेटिव सेंटेंस का यूज कर रहे हैं। तो दोनों सेंटेंस का मीनिंग एकदम सेम होगा, लेकिन अगर मेन क्लोज की बात करें तो मेन क्लोज में नोट आ सकता है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अब हम कुछ डिफरेंट टाइप के और एग्जाम्पल्स की भी बात करेंगे जिसमें हम सेंस के अकॉर्डिंग कंडीशनल सेंटेंस को कभी-कभी चेंज भी कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट सेंटेंस देखते हैं, when a person works hard he gets success. जब कोई पर्सन हार्ड वर्क करता है तो उसको सफलता मिलती है। तो इस सेंटेंस में दोनों टेंस प्रेजेंट इंडेफिनेट यूज हो रहे हैं। तो कुछ ऐसे सेंटेंस होते हैं जो या तो हैबिचुअल एक्शन को शो करते हैं या यूनिवर्सल ट्रूथ को शो करते हैं, तो उनके लिए हम दोनों जगह पर प्रेजेंट इंडेफिनेट का यूज कर सकते हैं। इफ क्लोज के साथ भी प्रेजेंट इंडेफिनेट आता है और मेन क्लोज में भी प्रेजेंट इंडेफिनेट आता है। तो इस सेंटेंस में ओनली प्रेजेंट की बात होगी कि अगर कोई व्यक्ति हार्डवर्क करता है तो वो सफलता प्राप्त करता है। सेकंड सेंटेंस देखते हैं, if it rains student do not come to school. अगर बरसात होती है तो स्टूडेंट्स स्कूल नहीं आते हैं। तो हम बताना चाह रहे हैं, जनरल प्रेजेंट की बात बताना चाहते हैं कि अगर ऐसा होता है तो ऐसा होता है। तो इस तरीके के सेंस में जहाँ पर ओनली प्रेजेंट का सेंस आए हम दोनों जगह पर प्रेजेंट इंडेफिनेट लगा सकते हैं। अब तीसरा सेंटेंस देखते हैं, if it rains the students may not come for class. अगर बरसात होगी तो स्टूडेंट्स क्लास के लिए नहीं आएंगे। तो हमने जनरली समझा इफ़ के साथ प्रेजेंट इंडेफिनेट आता है और बाद में हम फ्यूचर इंडेफिनेट का यूज करते हैं, कंडीशनल सेंटेंस ये होता है। लेकिन हम सेंस के अकॉर्डिंग जब यूनिवर्सल ट्रूथ या हैबिट का सेंस आता है तो दोनों जगह पर प्रेजेंट इंडेफिनेट लगा सकते हैं। लेकिन अगर किसी पॉसिबिलिटी का सेंस आता है तो हम मे का यूज भी कर सकते हैं। इसके अलावा और मॉडल्स का यूज भी हम कर सकते हैं, क्योंकि will shall भी मॉडल्स ही होते हैं। तो will shall के साथ हम जितने भी मॉडल्स होते हैं उनको कंडीशनल सेंटेंस के मेन क्लोज में यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मे पॉसिबिलिटी का सेंस दे रहा है, संभावना। अब हम और सेंटेंसेस समझते हैं। If you want to remain healthy you should exercise daily. अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो आपको डेली एक्सरसाइज करनी चाहिए।
फर्स्ट सेंटेंस यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनेट में आ रहा है, लेकिन सेकंड सेंटेंस में will shall की जगह पर शुड का यूज कर रहे हैं, क्योंकि शुड यहाँ पर सजेशन को शो कर रहा है। तो हम सेंटेंस के सेंस के अकॉर्डिंग किसी मॉडल का यूज भी कंडीशनल सेंटेंस में कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर शुड का यूज हो रहा है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। If you are not reading the newspaper you should let others read it. अगर आप न्यूज़पेपर नहीं पढ़ रहे हैं तो आपको इसको किसी दूसरे को दे देना चाहिए। तो यहाँ से हम समझेंगे कंडीशनल सेंटेंस में इफ़ क्लोज के अंदर प्रेजेंट कंटिन्यूस भी इफ़ क्लोज के अंदर आ सकता है, अगर उसका सेंस कंटिन्यूस का निकल रहा है। जैसे if you are not reading the newspaper, अगर आप न्यूज़पेपर नहीं पढ़ रहे, you should let others read it, आपको इसे किसी दूसरे को पढ़ने देना चाहिए। तो इस सेंस में यहाँ पर कंटिन्यूस भी आ सकता है। मतलब यहाँ से हम ये समझ पा रहे हैं इफ़ क्लोज के साथ हम प्रेजेंट टेंस के किसी भी टेंस का यूज कर सकते हैं। इंडेफिनेट भी आ सकता है, कंटिन्यूस भी आ सकता है, और आगे हम समझेंगे परफेक्ट भी आ सकता है। लेकिन जो मेन क्लोज होता है उसमें हम सेंस के अकॉर्डिंग चेंज करते हैं। अगर हैबिट और यूनिवर्सल ट्रूथ जैसा सेंस आ रहा है तो हम प्रेजेंट इंडेफिनेट लगा देंगे, और अगर फ्यूचर की बात हो रही है तो हम will shall लगा देंगे। इसके अलावा पॉसिबिलिटी की बात हो रही है तो मे लगा देंगे, या फिर कोई और मॉडल भी लगा सकते हैं, जैसे सजेशन के लिए हम शुड लगा देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If you have finish the work you may leave. अगर आपने वर्क फिनिश कर लिया है तो आप जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम इफ़ क्लोज के साथ प्रेजेंट परफेक्ट का यूज कर रहे हैं, और सेकंड या मेन क्लोज में हम मे का यूज कर रहे हैं। मे यहाँ पर परमिशन को शो कर रहा है। अब हम सेकंड टाइप के कंडीशनल सेंटेंस की बात करते हैं। If clause in past tense. अगर इफ़ क्लोज पास्ट टेंस के अंदर होता है तो इफ़ के साथ हम पास्ट इंडेफिनेट टेंस का यूज करते हैं। इसके अलावा जो सेकंड सेंटेंस होता है उसमें हम सब्जेक्ट वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। जैसे if we played the match we would win the match. अगर हमने मैच खेला होता तो हम मैच जीत जाते। इस तरीके का सेंस आता है। मतलब ना तो मैच खेला ना मैच जीता। मतलब इस तरीके के कंडीशनल सेंटेंस में ओनली इमेजिनेशन की बात होती है, कल्पना। अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं इसे तुम्हें दे देता, मतलब ना तो पैसा है और ना दिया है। तो इस तरीके के सेंस के लिए हम सेकंड टाइप के कंडीशनल सेंटेंस का यूज करते हैं। तो इस तरीके के कंडीशनल सेंटेंस के हम कुछ और एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे फर्स्ट सेंटेंस देखते हैं, if I were a bird I would fly in the sky. तो हमने समझा इस तरीके के कंडीशनल सेंटेंस में इफ़ क्लोज के साथ हम पास्ट इंडेफिनेट टेंस का यूज करते हैं, और जो मेन क्लोज होता है उसमें वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पर वर का यूज हो रहा है। अब वर बी की सेकंड फॉर्म होती है, बी मतलब होना, तो होने के सेंस में हम वोज और वर का यूज करते हैं सेकंड फॉर्म के रूप में। लेकिन इस तरीके के कंडीशनल सेंटेंस में अगर बी की फॉर्म मतलब वोज और वर ये अगर कंडीशनल सेंटेंस में आते हैं तो हम हमेशा वर का ही यूज करते हैं। सब्जेक्ट चाहे कोई भी हो, लेकिन वर अगर मेन वर्ब के रूप में आ रहा है तो हम हमेशा वर का ही यूज करेंगे, वोज का यूज नहीं करेंगे। जनरली आई के साथ वोज का यूज होता है, लेकिन कंडीशनल सेंटेंस में आई के साथ हम वर का यूज करते हैं। If I were a bird I would fly in the sky.
अगर मैं पक्षी होता तो मैं हवा में उड़ता, इस तरीके का सेंस आता है। मतलब कल्पना की ही बात होती है, इमेजिनेशन की बात होती है। तो हम सेकंड सेंटेंस समझते हैं, he scolded her as if he were her father. तुमने फर्स्ट सेंटेंस से समझा, अगर कंडीशनल सेंटेंस होता है, इमेजिनेशन की बात होती है, तो हम पास्ट टेंस में सभी सेंटेंस के साथ या फिर सभी सब्जेक्ट के साथ वर का यूज करते हैं, वॉज का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि इमेजिनेशन के लिए हम वर का ही यूज करते हैं। अभी सेकंड सेंटेंस देखते हैं, इसमें भी इमेजिनेशन के लिए हम वर का यूज करेंगे। तो अगर नॉर्मल सेंटेंस भी होते हैं जिसमें कंडीशन नहीं होती है, तो भी हम अगर इमेजिनेशन की बात होगी तो वर का ही यूज करेंगे। जैसे he scolded her as if he were her father, उसने उसे डांटा जैसे कि वो उसके फादर हो, मतलब वो उसके फादर नहीं है, यहाँ इमेजिनेशन की बात है, इसलिए हम वर का यूज कर रहे हैं, वॉज का यूज नहीं कर रहे हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं। अब हम थर्ड टाइप के कंडीशनल सेंटेंस समझते हैं, if clause in past perfect, जिसमें if clause past perfect tense के अंदर होता है। तो इफ क्लोज वाले सेंटेंस में हम इफ़ के साथ पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं, उसके बाद वाले सेंटेंस में हम subject plus would have plus verb की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। जैसे if I had seen you I would have stopped my car. तो इफ़ के साथ वाले सेंटेंस में हम पास्ट परफेक्ट का यूज कर रहे हैं, इसके अलावा दूसरे सेंटेंस में हम वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज कर रहे हैं। इस तरीके के सेंटेंस का सेंस निकलता है if I had seen you, अगर मैंने तुम्हें देखा होता तो मैं कार रोक लेता। हम ऐसा तब बोलते हैं जब हम कोई काम करना चाहते थे लेकिन हम किसी वजह से नहीं कर पाए। जैसे if I had seen you, अगर मैंने तुम्हें देखा होता तो मैं कार रोक लेता। जैसे दूसरा सेंटेंस देखते हैं, I would have believed you if you had not lied to me before, मैंने तुम पर विश्वास कर लिया होता अगर तुमने मुझसे पहले झूठ नहीं बोला होता। तो इस तरीके के सेंस के लिए हम तीसरे तरीके के कंडीशनल सेंटेंस का यूज करते हैं। अब हम समझते हैं if I had seen you को हम इफ़ आई हैड की जगह पर ओनली हैड लिख कर भी लिख सकते हैं, दोनों का सेंस सेम रहता है। मतलब इफ़ आई हैड को हम ओनली हैड से रिप्लेस कर सकते हैं। तो if I had seen you I would have stopped my car और had I seen you I would have stopped my car, दोनों सेंटेंस सेम है, दोनों का मीनिंग सेम रहता है। इस रूल को हम वर्क के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं। अब हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। If he blank to me I would have given him my car, तो चारों ऑप्शन में से क्या आएगा? तो इस तरीके के सेंटेंस में हम सबसे पहले देखते हैं if clause. If clause blank है, दूसरे मेन क्लोज की बात करते हैं, मेन क्लोज में वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रहा है। तो हमने तीसरे कंडीशनल सेंटेंस में देखा वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म अगर मेन क्लोज में होता है तो हम इफ़ क्लोज के अंदर पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज करते हैं। तो यहाँ पर आएगा if he had come, if he had come to me I would have given him my car, अगर वह मेरे पास आता तो मैं उसको मेरी कार दे देता। अब हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, had invited me I blank the function. सबसे पहले समझते हैं हेड से सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है लेकिन क्वेश्चन मार्क नहीं है, मतलब इंटरोगेटिव सेंटेंस तो नहीं है। तो यहाँ पर इफ़ ही हेड की जगह पर हेड से रिप्लेस किया हुआ है, मतलब ये कंडीशनल सेंटेंस है और थर्ड टाइप का कंडीशनल सेंटेंस है। If he had invited me, अगर उसने मुझे बुलाया होता या इनवाइट किया होता, आई ब्लैंक द फंक्शन, तो मैं फंक्शन में जाता। तो थर्ड टाइप के कंडीशनल में हम इफ़ के साथ पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं और मेन क्लोज में वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है। तो यहाँ पर होगा would have attended, option C. Third question देखते हैं, if he blank hard he will surely get the job of his choice. अब हम समझते हैं मेन क्लोज में विल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज हो रहा है, मतलब इफ क्लोज में हम प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस का यूज करेंगे। तो यहाँ पर आएगा works, if he works hard he will surely get the job of his choice. इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, unless I blank his ticket I will not let him sit here. Second sentence है मेन क्लोज की बात करते हैं, विल नॉट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रहा है, मतलब फर्स्ट टाइप का कंडीशनल सेंटेंस है, तो अनलेस के साथ हम प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस का यूज करेंगे, लेकिन अनलेस के साथ नोट नहीं आता तो हम अफर्मेटिव सेंटेंस का ही यूज करेंगे। तो आई के साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, unless I see his ticket I will not let him sit here. जब तक मैं उसका टिकट नहीं देख लेता मैं उसको यहाँ पर बैठने नहीं दूंगा। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, if I blank you I would not tolerate him for a moment. अब मेन क्लोज की बात करते हैं, मेन क्लोज में वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज हो रहा है, मतलब सेकंड टाइप का कंडीशनल सेंटेंस है। तो अगर मेन क्लोज में वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रहा है तो हम इफ क्लोज के अंदर पास्ट इंडेफिनेट का यूज करते हैं और यहाँ पर वर्ब का यूज होगा क्योंकि वर यहाँ पर एज ए मेन वर्ब आएगा और आई के साथ या फिर सभी सब्जेक्ट के साथ हम वर्ब का ही यूज करते हैं अगर इमेजिनेशन की बात होती है। तो हम यहाँ लिखेंगे if I were you I would not tolerate him for a moment. तो सेंटेंस का मीनिंग निकलेगा इफ आई वर यू, अगर मैं तुम होता या तुम्हारी जगह पर होता तो मैं उसको एक मोमेंट के लिए भी टॉलरेट नहीं करता। अब सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, if you saw a tiger what blank your reaction be. अब हम समझते हैं इफ क्लोज यहाँ पर पास्ट इंडेफिनेट में आ रहा है, तो जो सेकंड सेंटेंस होगा उसमें हम वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। तो मेन क्लोज में बी यहाँ पर मेन वर्ब आ रहा है, फर्स्ट फॉर्म है, तो हम वुड का यूज करेंगे। What would your reaction be, option A correct होगा। अब सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं, unless he blank the work to my satisfaction I shall not pay him for it. तो हम समझते हैं मेन क्लोज में सेल का यूज हो रहा है, मतलब फ्यूचर इंडेफिनेट है, तो फर्स्ट टाइप का कंडीशनल सेंटेंस होगा, तो अनलेस के साथ हम प्रेजेंट टेंस का यूज करेंगे। लेकिन यहाँ पर ना तो प्रेजेंट इंडेफिनेट दिया हुआ है ना कंटिन्यूस दिया हुआ है, तो जो भी प्रेजेंट हमें दिख रहा है हम उसका यूज कर सकते हैं। हैज़ डन का हम यहाँ पर यूज करेंगे। Unless he has done the work to my satisfaction I shall not pay him for it. जब तक वो मेरे सेटिस्फेक्शन के अकॉर्डिंग काम नहीं करता है मैं उसको पे नहीं करूँगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, if you blank your passport you must call the embassy. अब यहाँ पर मस्ट का यूज हो रहा है, मॉडल का यूज हो रहा है, मतलब फर्स्ट टाइप के कंडीशनल सेंटेंस है। हम विल सेल की जगह पर मस्ट का यूज भी कर सकते हैं। मस्ट यहाँ पर सजेशन को या फिर कंपल्सन को शो करता है, मतलब स्ट्रॉन्ग सजेशन के लिए मस्ट का यूज करते हैं। तो यहाँ पर हम करेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज। अब यहाँ पर समझते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या है। तो लूज का मतलब होता है ढीला, लूज मतलब खोना या फिर हारना, लॉस मतलब हानि और लॉस्ट मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है या थर्ड फॉर्म होती है। तो यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे खोने के सेंस में, ऑप्शन बी करेक्ट होगा।
If you lose your passport you must call the embassy. अगर आपका पासपोर्ट खो जाता है तो आपको एम्बेसी में कॉल करना चाहिए। तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि क्वेश्चन का कौन सा स्ट्रक्चर सही है, मतलब फ्रेमिंग क्वेश्चन का एक क्वेश्चन है। सबसे पहले देखते हैं सभी सेंटेंस विल से स्टार्ट हो रहे हैं, मतलब फर्स्ट टाइप के कंडीशनल सेंटेंस है। विल दे बी अरेस्टेड सब में सेम आ रहा है। उसके बाद इफ क्लोज का यूज हो रहा है, इफ इफ इफ, इफ के साथ हम सब्जेक्ट का यूज कर रहे हैं दे। तो हमने देखा कि अगर मेन क्लोज में विल का यूज होता है तो हम इफ क्लोज के अंदर प्रेजेंट इंडेफिनेट का यूज करते हैं। अब यहाँ पर समझते हैं प्रेजेंट इंडेफिनेट कहाँ पर आ रहा है। तो हम यहाँ देख पा रहे हैं कि प्रेजेंट इंडेफिनेट ऑप्शन ए में भी आ रहा है और बी में भी आ रहा है, लेकिन ए के अंदर देखें विल बी दे, यहाँ पर स्ट्रक्चर गलत होगा क्योंकि विल दे बी ये सही स्ट्रक्चर होता है। हेल्पिंग वर्ब के बाद हम सब्जेक्ट का यूज करते हैं, उसके बाद मेन वर्ब आता है। तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। Will they be arrested if they refuse to leave. इसका मतलब होगा अगर वो जाने के लिए मना करते हैं तो क्या वो अरेस्ट किए जाएंगे। तो कभी-कभी एक दो टॉपिक्स को मिक्स करके भी ग्रामर से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मेन कॉन्सेप्ट सेम रहता है। तीनों टाइप के कंडीशनल सेंटेंस के फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आई होप आपको कंडीशनल सेंटेंस क्लियर होगा। तो अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा हो तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.